फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है उन सभी यूजर्स के लिए जो कि MIUI 12 अपने फ़ोन में यहाँ पर INSTALL करना चाहते हैं, उनके फीचर्स के बारे में जानना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी अपने REDMI Note 5 Pro में चाइना का MIUI 12 यहाँ पर UPDATE कर दिया है, INSTALL कर दिया है। और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा MIUI 12 के सारे फीचर्स प्रूफ के साथ, ना कोई स्क्रीन रिकॉर्डिंग और ना ही कोई लीक्स। तो आप देख सकते हैं कि मेरे डिवाइस में यहाँ पर चाइना जो बीटा रोम है उसको मैंने यहाँ पर फ्लैश कर लिया है और कुछ इस तरीके से आपको स्टोरेज स्पेस का एनिमेशन बनता हुआ दिख जाता है। तो आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ इसके फीचर्स के बारे में भी बताएंगे ताकि आपको आइडिया मिल सके कि MIUI 12 के अंदर क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, मैंने अपना फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक पहले से ही किया हुआ था और यहाँ पर टी डब्ल्यू आर पी से मैंने यहाँ पर MIUI 12 का ये रोम फ्लैश किया है। आप देख सकते हैं जैसे ही इस रोम को फ्लैश करेंगे आपको यहाँ पर स्टार्ट गाइड देखने को मिलेगा। उसको जैसे ही आप फिनिश करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का लुक आपको देखने को मिल जाएगा। थीम वगैरह सेट करने के बाद यहाँ पर इसको आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको सेटअप कंप्लीट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सबसे अच्छी बात यहाँ पर मुझे देखने को मिला है जो है इसका वॉलपेपर, और कई हद तक यहाँ पर iOS की कॉपी की गई है और हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पर Redmi के अंदर ये जो iOS का कॉपी है ये दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि MIUI 12 के साथ स्टोरेज में एनिमेशन बनता हुआ दिख जाता है। ठीक उसके नीचे ऑल स्पेक्स आपको देखने को मिलता है और वहाँ पर आपके जितने भी स्पेसिफिकेशन है आप चेक कर सकते हैं। पहले MIUI 10 11 में जैसा देखने को आपको रेगुलर मिलता था उस तरीके से आपको अब देखने को नहीं मिल रहा, थोड़ा डिफरेंट आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर सब कुछ इसके अंदर बहुत ही अच्छा मिनिमल दिया गया है, नीट एंड क्लीन, और कई हद तक iOS की कॉपी की गई है जो कि कहीं से भी ख़राब देखने को नहीं मिलता है। इसके अलावा थीम्स वगैरह का काफ़ी अच्छे सपोर्ट इसके अंदर देखने के मिलते हैं और आगे आने वाले वीडियो में मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि कितने सारे थीम्स अलग-अलग तरह के आप इसमें सपोर्ट कर सकते हैं। डेडिकेटेड OTG का भी सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा स्क्रीन टाइम वगैरह भी आप देख सकते हैं, देखने को मिलता है। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात CAMERA सेक्शन के अंदर ये लगी कि इसका CAMERA का जो ऑप्टिमाइजेशन है वो काफ़ी अच्छा मुझे देखने को लगा है। लेकिन यहाँ पर बहुत से लोग ये भी पूछ रहे होंगे कि CAMERA टू API enable हो गया क्या, या फिर 4K recording आया। तो मैं आपको बता दूं कि 4K video recording नहीं आया, ना ही आपको CAMERA टू API enable ये फ़ोन देखने को मिलता है और ना ही मिलने वाला है। लेकिन ऑप्टिमाइजेशन इसका काफ़ी अच्छा है और इसका CAMERA टेस्ट भी मैं आगे आने वाले टाइम में करूँगा। तो जिनके पास भी REDMI Note 5 Pro का डिवाइस है वो कमेंट ज़रूर करें और कौन सा वीडियो आप देखना चाहते हैं ये भी कमेंट करना, ताकि मैं आपके लिए special video Redmi Note 5 Pro का लेकर आ पाऊँ।
इसके अलावा मुझे सबसे अच्छा यहाँ पर इसका एनिमेशन बनता हुआ दिख जाता है। जैसे यहाँ फ़ोन लॉक करेंगे, अनलॉक करेंगे तो एकदम iOS की कॉपी की तरह एनिमेशन बनता हुआ दिख जाएगा। बहुत से ऐसे फीचर्स है जो कि आप यूज़ करेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो यही इन्फॉर्मेशन था जो कि मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ कि MIUI 12 install होने के बाद कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलता है।